Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS। तो यहाँ पे हम VISION IAS की PT 365 जो कि environment की है उसे कंटिन्यू करते हुए आज आपके सामने इसका पार्ट 21 प्रेजेंट करने जा रहे हैं और ये लास्ट पार्ट होने वाला है। तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। शुरुआत करेंगे पहले टॉपिक से। टॉपिक कहता है डिजिटल ओशन के बारे में। जानते हैं कि ये न्यूज़ में क्यों रहा? वजह ये है कि recently ministry of earth science ने लॉन्च करा है डिजिटल ओशन का प्लेटफॉर्म और इसीलिए ये हो गया है न्यूज़ में। तो भाई क्या है ये डिजिटल ओशन का प्लेटफॉर्म, ये समझते हैं। देखिए डिजिटल ओशन ये state of the art data platform है, ठीक है। यहाँ पे क्या मिलेगा आपको? ओशन का डेटा मिलेगा, ocean data related services at one place. जितना भी ओशन का डेटा वगैरह होता है उससे रिलेटेड भी सर्विसेज होती है आपको सब एक जगह पे मिल जाएंगे। इसके अंदर बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जिन्हें डेवलप इस तरह से किया गया है ताकि ऑर्गेनाइज और प्रेजेंट करें अलग-अलग तरह का, अलग-अलग तरह का ओशनोग्राफिक का डेटा, मतलब जो भी है अलग-अलग तरह का जो भी ओशन के अंदर डेटा है वो सब का सब इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। इसमें उन्होंने बहुत सारे ऐसे एडवांसमेंट्स, काफ़ी जियो स्पेशल टेक्नोलॉजी का यूज़ करा है, है ना। उसके थ्रू यहाँ पे जो भी डेटा कलेक्ट हुआ है वो सारा का सारा एक जगह पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसको डेवलप करा गया है Indian National Centre for Ocean Information Services I N C O I S के द्वारा। ये जो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर आती है ना, इसके द्वारा इसको डेवलप किया गया है। अब ये जो I N C O I S है ये ओशन इंफॉर्मेशन देती है, एडवाइजरी सर्विसेज देती है अलग-अलग स्टेक होल्डर्स को। इसमें आपका पोटेंशियल फिशिंग जोन एडवाइजरीज आ गए, ओशन स्टेट फोरकास्ट आ गया, high wave alert, tsunami early warnings वगैरह सब कुछ ये आपको दे देगी। अब बात आती है क्या इम्पोर्टेंस होती है भाई, क्या इम्पोर्टेंस है इस डिजिटल ओशन की, है ना। अब इसकी कुछ महत्वता बता दीजिए। तो इम्पोर्टेंस ये है बेटा कि ये एक जगह पे ही आपको सारा डेटा दे देगा जिसकी भी आपको ज़रूरत है, है ना। तो अलग-अलग यूज़र एक ही जगह पे सारा डेटा ले लेंगे और डेटा अलग-अलग प्रोजेक्ट से, जैसे कि डीप ओशन मिशन से या, अ, समुद्रयान प्रोजेक्ट से या research on alternative sources of energy वगैरह से, ये सारा का सारा डेटा यहाँ पे होगा आपको, समझ रहे हो, जरा बहुत नहीं, सारा डेटा होगा। तो ये मदद क्या करेगा कि अगर हमें कोई भी ओशनोग्राफिक फीचर्स को एवोल्यूशन करना है, इवॉल्व करना है, अ, थ्री डी या फोर डी विजुलाइजेशन के थ्रू, तो भी यहाँ पे आप एक्सेस कर पाओगे इसका, ठीक है। तो ये सब कुछ हमें मदद करेगा। अब यहाँ पे एक बार इस चार्ट को देख लीजिए, दिया है इंडियाज प्रोजेक्ट्स ऑन ओशन। तो देखो डीप ओशन मिशन को लॉन्च किया गया था बच्चे 2018 में। इसके अंदर ये था envisages exploration of minerals, energy and marine diversity of the under water world, मतलब ओशन के अंदर का जो भी होता है वो सब एक्सप्लोर करने के लिए था।
और क्योंकि अभी भी आप जानते हैं कि ओशन के अंदर का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो अभी भी अनएक्सप्लोर्ड है, ये अभी लॉन्च नहीं हुआ है, अभी ये लॉन्च होगा। दूसरा है समुद्रयान प्रोजेक्ट, लॉन्च 2019 में हो गया था। और ये यहाँ पे क्या करता है, प्रपोज करता है to send submersible vehicles with 3 person. Submersible vehicle, इसमें 3 लोग बैठे होंगे, उन्हें यहाँ पे 6000 मीटर्स तक की डेप्थ में भेजा जाएगा ताकि अंडर वाटर स्टडीज वो कर सकें। बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। टॉपिक कहता है सी बेड 2030 प्रोजेक्ट के बारे में। जानते हैं न्यूज़ में क्यों रहा? देखिए हुआ क्या कि recently researchers under sea bed 2030 projects के अंदर जो रिसर्चर्स थे इन्होंने अपनी मैपिंग को यहाँ पे कंप्लीट कर लिया। Nearly 1/5 of the world's ocean floor की मैपिंग को इन्होंने कंप्लीट करा। अब ये सी बेड 2030 प्रोजेक्ट क्या है पहले ये समझिए। ये एक कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट है जो आपका निप्पॉन फाउंडेशन ऑफ जापान और साथ में general bathymetric chart of ocean, जिसे हम लोग जी ई बी सी को जेबको बोलते हैं, इन दोनों के बीच का एक कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट है। एम ये है कि सारे ही जो भी अवेलेबल, अ, बैथीमेट्रिक डेटा है उसे सारा का सारा एक साथ करें ताकि यहाँ पे एक डेफिनेटिव मैपिंग हो पूरे वर्ल्ड की, मतलब पूरे वर्ल्ड के जो ओशन फ्लोर है उनकी मैपिंग हो जाए 2030 तक, और ये अवेलेबल हो जाए सबको, सारी मैपिंग हो जाए कहाँ क्या है क्या नहीं, और ये सबको अवेलेबल भी हो जाए। अब आप कहेंगे कि मैम ये, अ, बैथीमेट्री क्या होती है? देखिए बैथीमेट्री ये मेजरमेंट है जब शेप और कितनी डेप्थ है किसी ओशन के फ्लोर की, उसको हम यहाँ पे मेजर करते हैं, तो इसे हम लोग बोलते हैं बैथीमेट्री। ठीक है, अब ये देखिए ये जो सी बेड 2020 प्रोजे-, 2030 प्रोजेक्ट है इसे लॉन्च करा गया था यूनाइटेड नेशन ओशन कॉन्फ्रेंस के अंदर 2017 में, और ये अलाइंड है with the United Nation sustainable development goals 14 वाला, जो 14वां गोल है, फोर्टीन गोल है, एस डी जी गोल 14 है, इसके साथ अलाइंड है। क्या कहता है कि भाई आप कंजर्व और सस्टेनेबल यूज करिए ओशन, सीज और मरीन रिसोर्सेज का ना, तो इसके साथ ही अलाइंड भी है। अब ये जो प्रोजेक्ट है इसके अंदर आपको 4 तरह के रीजनल सेंटर्स मिलेंगे और एक ग्लोबल सेंटर भी मिलेगा जो कि यूके में है। ठीक है, अच्छा कुछ बातें हम यहाँ पे general bathymetric chart of oceans GEBCO के बारे में जान लेते हैं। ये एक लौता इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका काम है कि आप पूरे ही ओशन फ्लोर की मैपिंग करोगे, और ये एक इंटरनेशनल ग्रुप है जिसके अंदर आपको जियो साइंटिस्ट और हाइड्रोग्राफर्स दोनों मिलेंगे, और दोनों ही काम किसमें कर रहे हैं मालूम है कि भाई बैथी-, बैथीमेट्रिक डेटा के सेट्स पे, डेटा प्रोडक्ट्स पे कैसे डेवलप कर सकते हैं, इन्हीं सब चीज़ों पे काम कर रहे हैं। ठीक है, ये ऑपरेट करता है, मतलब जेबको ऑपरेट करता है अंडर जॉइंट ऑस्पिशियस ऑफ, यहाँ पे कौन-कौन आ रहा है, इंटर गवर्नमेंटल ओशियोग्राफिक कमीशन के साथ जो कि यूनेस्को का है, और इंटरनेशनल हाइड्रोग्राफिक ऑर्गेनाइजेशन के साथ, इन दोनों को साथ मिलके जो है ये ऑपरेट करता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। टॉपिक कहता है साउथ अटलांटिक एनामली।
अब ये क्या है, न्यूज़ में क्यों रहा? देखिए रिसेंटली क्या हुआ कि जो यूरोपियन स्पेस एजेंसी के साइंटिस्ट हैं ना, इन्होंने वार्निंग दी है कि जो अर्थ का जियो मैग्नेटिक फील्ड है, अर्थ की जो जियो मैग्नेटिक फील्ड है ये कमज़ोर हो रही है कुछ एरियाज में, खासकर जो एरिया अफ्रीका और साउथ अमेरिका के बीच का पड़ता है वहाँ पे जो है वो ये कमज़ोर हो रही है। और इस बात को कंफर्म भी कर दिया नासा ने कि हाँ बिल्कुल सही बात है, ये जियो मैग्नेटिक फील्ड कमज़ोर हो रही है इस एरिया में। यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने ये जो फिनोमिना हो रहा है जिसमें जियो मैग्नेटिक फील्ड कमज़ोर हो रही है, सरफेस मैग्नेटिक फील्ड का जो फिनोमिना हो रहा है, चेंज हो रहा है, इसे नाम दिया साउथ अटलांटिक एनोमली का। ठीक है, तो अब जानते हैं कुछ बातें साउथ अटलांटिक एनोमली के बारे में। देखिए इसको डेंट भी कहते हैं अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड में, डेंट, DENT, इसको कहते हैं डेंट भी है अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड में। ये एक अनयूजुअल वीक पॉइंट होता है अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड में जो चार्ज पार्टिकल को अलाउ करता है जो सन से आते हैं to dip closer to the earth surface than normal. अब इसका काम क्या हो जाता है, जैसे मान लो कुछ ऐसा एरिया हो गया जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड थोड़ी सी कमज़ोर पड़ गई, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, इससे क्या होगा कि अब ऐसे कहते हैं इसको, और क्या कहते हैं इसको, इसको कहते हैं डेंट है मैग्नेटिक फील्ड में अपने अर्थ की। तो ऐसे एरिया में क्या होता है कि जो चार्ज पार्टिकल सन से आते हैं ये ज़्यादा पास आ जाते हैं अर्थ के सरफेस से, जो नॉर्मली आते हैं उससे ज़्यादा हो जाते हैं अगर कहीं पे ऐसा डेंट है तो। तो ये देखने को मिला साउथ अमेरिका में और साउथ अटलांटिक ओशन में भी। जो एरिया है साउथ अटलांटिक एनामली का, इसको कैरेक्टराइज करा गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रिडक्शन देखने को मिला है अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड में। मतलब अर्थ की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कमज़ोर हो रही है यहाँ से। अगर आप कंपेयर करो सेम ज्योग्राफिकल दूसरे लैटिट्यूड में कंपेयर करो तो इस एरिया में कुछ ऐसा हो रहा है कि अर्थ की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कमज़ोर हो रही है, है ना। जो डेटा वगैरह पता करा उसने ये दिखाया कि जो एरिया है इस एनामली का, ये अपनी जो है वो स्ट्रेंथ यहाँ पे उसकी कम हुई है बाय ओवर एट परसेंट, आठ प्रतिशत से कम हुई है 1970 से कंपेयर करें 2020 तक, तो इस पीरियड में इनकी आठ परसेंट तक कमज़ोर हो गई है इसकी स्ट्रेंथ। साथ में रीसेंट डेटा ये भी दिखाता है कि जो ये साउथ अटलांटिक एनामली है ये और बढ़ता जा रहा है वेस्ट की तरफ, है ना, and splitting into two lobes. अब ये दो लोब में डिवाइड हो रहा है जिसकी वजह से हो सकता है कि मैग्नेटिक फील्ड वगैरह जो है और कमज़ोर हो जाए और ये इम्पैक्ट भी डालेगा। किस पे इम्पैक्ट डालेगा? लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट पे, जो ट्रैवल करते हैं ना इस साउथ अटलांटिक एनोमली से, तो भैया इन सैटेलाइट पे इफेक्ट पड़ सकता है, है ना। ये हो सकता है कि सोलर पार्टिकल से हिट कर जाएं जिसकी वजह से शॉर्ट सर्किट हो जाए ऐसे सैटेलाइट में, या परमानेंट डैमेज भी हो सकता है ऐसे सैटेलाइट में, क्योंकि भैया ऑब्वियसली बात है कि अब ज़्यादा अट्रैक्ट होगा तो ज़्यादा जो सोलर पार्टिकल्स हैं इससे हिट कर सकते हैं, खतरा तो है ही है। दूसरा खतरा ये है कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को खतरा है, है ना, जो लो अर्थ ऑर्बिट में है, तो ये भी हो सकता है कि इसके इंस्ट्रूमेंट वगैरह भी कुछ इम्पैक्ट पड़ जाए उसके ऊपर। अब इनके अगर हम रीजंस की बात करें तो हालांकि रीजंस कुछ क्लियर तो नहीं है, बट एक एक्सप्लेनेशन ये कह लो कि यहाँ पे अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड में शिफ्ट है वेयर बाय नॉर्थ पोल और south pole switch places as field reverses. ठीक है, जगह है कुछ स्विच कर सकती हैं जैसे जैसे फील्ड रिवर्स होगी। तो ये रिवर्सल जो है पिछली बार 7.8 लाख ईयर्स पहले हुआ था, जब, अ, तो साइंटिस्ट ये मानते हैं कि शिफ्ट ये काफ़ी लंबे पीरियड बाद होता है और दिखाता है यूजुअली ये करीब, अ, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड ईयर्स में होता है। तो अभी हो सकता है कि ये सब वजह हो इसकी। अच्छा, अब देखिए हम लोग कुछ बातें यहाँ पे जानेंगे अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड के बारे में। देखिए ये है क्यों, सबसे पहले समझिए, ये एग्जिस्ट करती है क्योंकि यहाँ पे जो आप जानते हैं ना क्रस्ट के नीचे मेंटल है, मेंटल के नीचे कोर है, तो जो कोर हमारी लेयर है करीब 3000 किलोमीटर नीचे है हमारे अर्थ के सरफेस के। इसमें मेटल और लिक्विड आउटर कोर की वजह से यहाँ पे जो, अ, अ, क्या क्रिएट करती है, ये इलेक्ट्रिक करंट को क्रिएट करती है, है ना। That generate and charge our electromagnetic field. जो हमारे को भाई जो इलेक्ट्रिक करंट बनता है इससे हमारा ये चार्जिंग होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड की। और जो सरफेस मैग्नेटिक फील्ड है वो स्पैन करती है around tens and thousands of kilometre away from the earth and हमें प्रोटेक्ट करती है किसी भी जो कॉस्मिक रेडिएशंस आते हैं ना उससे भी, as well as communication satellite के लिए भी ये काम आती है, स्पेसक्राफ्ट के लिए भी काम आती है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल निभाती है और इसी में ही अगर दिक्कत है तो फिर दिक्कत तो बाद में देखने को मिलेगी ही मिलेगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। टॉपिक कहता है अर्थ मैग्नेटोस्फीयर के बारे में। तो अर्थ के मैग्नेटोस्फीयर के बारे में समझते हैं, न्यूज़ में क्यों रहा। देखिए Indian Institute of Geomagnetism ये क्या है, ये एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है department of science and technology का। इसने डेवलप करा है एक सिमुलेशन कोड जो यहाँ पे पढ़ पाएगा, स्टडी कर पाएगा जो इलेक्ट्रिक फील्ड का स्ट्रक्चर है हमारे अर्थ के मैग्नेटोस्फीयर में उसको। तो अब बात आती है न्यूज़ के बारे में कुछ और। तो इससे क्या फ़ायदा होगा? इससे पहला फ़ायदा तो ये होगा कि हमारी नॉलेज बढ़ेगी प्लाज्मा वेव्स को लेके, जो हमें आगे जो हम प्लान करेंगे ना अपने फ्यूचर स्पेस मिशंस को, उनके लिए काफ़ी यूज़फुल है। और दूसरा, इससे हम यहाँ पे बहुत ही क्लियरली, बहुत ही कंट्रोल तरीके से फ्यूजन लेबोरेटरी एक्सपेरिमेंट करेंगे। फ्यूजन का मतलब होता है यहाँ पे दो या दो से को कंबाइन करना, मिलाना, है ना, जो एनर्जी नीड्स है ह्यूमैनिटी की। तो आगे हम बढ़िया तरीके से इसमें एक्सपेरिमेंट्स भी कर सकते हैं। अब कंट्रोल फ्यूजन्स रहेंगे तो ये मैग्नेटिक फील्ड्स का अच्छे से यूज़ करेंगे यहाँ पे कन्फाइन करने के लिए हाई टेम्परेचर प्लाज्मा को ड्यूटेरियम और ट्राइटेरियम के, मतलब ये फटे वटे का नहीं, इधर उधर नहीं जाएगा, आराम से एक ही जगह पे चीज़ें शांति से हो जाएंगी। तो अब आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे अर्थ के जो मैग्नेटोस्फीयर है उसके बारे में।
देखिए एक ऐसा रीजन है जो अर्थ के आसपास का है जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जो है वो डोमिनेंट है, is of earth rather than of inter planetary space. ठीक है, यहाँ पे मैग्नेटिक, मैग्नेटिक फील्ड जो है वो आपको ज़्यादा मिलेगी और इसको बनाया जाता है इंटरेक्शन ऑफ, मतलब it is formed by interaction of solar winds. ठीक है, सोलर विंड्स के इंटरेक्शन से बनता है जो कैरी करती हैं सोलर मैग्नेटिक फील्ड को, जिसे हम लोग इंटर प्लानिटरी मैग्नेटिक फील्ड बोलते हैं, अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड के साथ में इसको कैरी करती हैं। ठीक है, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं चीज़ें बनी हुई हैं, इंटर, अ, प्लानिटरी मैग्नेटिक फील्ड ये है यहाँ पे। ठीक है, ये देखिए ये बो शॉक है, ये मैग्नेटो स्ट्रेंथ है, उसके बाद मैग्नेटो टेल है, है ना, ये हिस्सा देख लीजिए इस तरह से। अब देखिए अर्थ की जो मैग्नेटोस्फीयर है इसके अंदर होता है प्लाज्मा, और प्लाज्मा प्रोसेस जो है वो उसके पास प्लाज्मा प्रोसेसेस जो है इसके पास इतनी एबिलिटी होती है कि ये जो बहुत सारे सैटेलाइट घूम रहे हैं ना, है ना, ऑर्बिट के अंदर, अ, जो मैग्नेटोस्फीयर रीजन में, इसको हैम्पर कर सकता है, इनको खतरा हो सकता है इससे। तो प्लाज्मा क्या है? प्लाज्मा एक बहुत ही हॉट आयनाइज गैस है जिसके अंदर approximately equal number of positively charge ions और नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, मतलब बराबर ही होंगे, प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स दोनों ही जो है वो बराबर ही इसके अंदर होते हैं। प्लाज्मा ये फोर्थ स्टेट है मैटर की, अगर हम बात करें तो प्लाज्मा को फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर कहा जाता है। ऑलमोस्ट 99% जो मैटर है पूरे यूनिवर्स का वो प्लाज्मा के फॉर्म में है, ये भी समझ लीजिएगा। ठीक है, अब जानते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में कुछ बातें जो कहता है अर्थ्स इनर कोर के बारे में। देखिए न्यूज़ में क्यों रहा पहले समझते हैं। रिसर्चर्स ने यहाँ पे अपना जो एस्टिमेट था अर्थ के सॉलिड इनर कोर की एज को लेके उसे रिवाइज करा है और अब ये बता रहे हैं कि इसकी एज 1 से लेके 1.3 बिलियन ईयर हो सकती है, है ना, इतना ओल्ड तो ये है। तो आप कहेंगे मैम पहले क्या था, तो चलिए न्यूज़ के बारे में और बात बताएँ। तो पहले ये बात कही गई थी कि जो इनर कोर है वो सिर्फ और सिर्फ 565 मिलियन ईयर्स ओल्ड है, है ना, काफ़ी यंग है अगर आप कंपेयर करो अर्थ की एज के, जो कि 4.5 बिलियन ईयर ओल्ड है। अब अर्थ का कोर जो है वो ज़्यादातर आयरन से बना हुआ है, ये बात आप जानते हैं। इसमें इनर कोर सॉलिड है और आउटर कोर लिक्विड होता है, ये बात आपको बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए। इनर कोर सॉलिड है और आउटर कोर जो है वो लिक्विड फॉर्म में होता है। अब लिक्विड फॉर्म में है तो सर्कुलेट करेगा और जो सर्कुलेशन होता है इस लिक्विड मेटल का, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक करंट जो है वो बनते हैं और इसकी वजह से क्या होता है, अर्थ एक बहुत बड़ा जाइंट इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाता है और इस तरह से अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है। और इसी पूरे प्रोसेस को बच्चों मालूम है क्या कहते हैं, जियो डायनमो। जियो डायनमो आपने सुना होगा ना, तो इसी प्रोसेस को ही कहते हैं।
अब जो पुराने वाले एस्टिमेट थे इन्होंने एक पैराडॉक्स क्रिएट किया था, एक कॉन्ट्रडिक्शन क्रिएट कर दिया था, जहाँ पे ये था कि भाई कोर को काफ़ी ज़्यादा अनरियलिस्टिकली बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर करना पड़ता अगर उन्हें जियो डायनेमो को मेंटेन करना था for billions of years before the formation of inner core. तो मतलब इनर कोर के बनने से पहले यहाँ पे कोर को जो है बहुत ही ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे रहना पड़ता ताकि भाई जियो डायनेमो मेंटेन रहे बिलियंस ऑफ ईयर्स तक, समझे। अब नए रिसर्च ने इस जो पैराडॉक्स क्रिएट हुआ था इसे सॉल्व कर दिया है। इसमें सोल्यूशन दिखाते हैं कि भाई देखो ये टेम्परेचर जो कोर का है विद इन रियलिस्टिक पैरामीटर ही रखता है, सजेस्ट करता है कि जियो डायनेमो जो है वो मेंटेन हुआ है by two different energy sources और मैकेनिज्म के माध्यम से, है ना। तो ये थोड़ा सा यहाँ पे क्लियरिटी देखने को मिल गई है। तो अब आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। टॉपिक कहता है Mount Everest grows to new height. ओफो, क्या हुआ समझते हैं, न्यूज़ के बारे में जानते हैं। हुआ क्या कि रिसेंटली फॉरेन मिनिस्टर्स जो कि नेपाल और चाइना के हैं, इन्होंने जॉइंटली यहाँ पे सर्टिफाइड करा कि माउंट एवरेस्ट जो है अब वो 8848.86 मीटर हो गया है अबव द सी लेवल। मतलब समझ रहे हो पहले कितना था, 8848 था ना, तो 0.86 बढ़ गया है, तो 0.86 का मतलब 86 सेंटीमीटर ज़्यादा हो गया है than what was recognise since 1954, है ना। जो पहले था, अब 1954 के बाद जो रिकॉग्नाइज किया गया था वो था 8848, जो हम बचपन से पढ़ते आ रहे थे। अब बढ़ के 8848.86, मतलब 0.86, मतलब 86 सेंटीमीटर और ज़्यादा बढ़ गया है। अब बात जानते हैं माउंट एवरेस्ट के बारे में थोड़ी सी। देखिए माउंट एवरेस्ट ये हिमालयन माउंटेन रेंज की एक चोटी है, मतलब एक पीक है, और ये हाईएस्ट पॉइंट माना जाता है अर्थ के ऊपर। लेकिन यहाँ समझिएगा, measured with the mean sea level as a base. अब सी लेवल को अगर बेस मान के चल रहे हो, ठीक है, तब ऐसे mean sea level as a base मान के चल रहे हो। अब देखो नाइनटीन सेंचुरी की बात है जब माउंटेन को नेम करा गया था आफ्टर द जॉर्ज एवरेस्ट, एक जो फॉर्मर सर्वेयर जनरल थे इंडिया के, और as measured from earth core, अगर हम अर्थ के कोर से मेजर करें तो इक्वेडर का जो माउंट शिम्बाराजो है ये वर्ल्ड का हाईएस्ट है। इक्वेडर कंट्री है ना, वहाँ एक माउंट है, माउंट का नाम है माउंट शिम्बराजो, ये वर्ल्ड का हाईएस्ट होगा, है ना। इसका एटीट्यूड करीब जो है 6263 मीटर्स है, क्योंकि अर्थ बीच में देखिए ऐसे बल्ज है, है ना। अगर हम देखें तो अर्थ जो है वो बीच में हल्का सा बल्ज है मिडिल में, तो माउंटेन जो इक्वेटर, इक्वेटर के आसपास आते हैं ये दूर होते हैं फ्रॉम द कोर, है ना, फार्दर होते हैं फ्रॉम द कोर। तो ये एक रीज़न हो जाता है कि ये थोड़ा छोटा हो जाएगा। अगर हम फुट से देखें माउंटेन की, मतलब measuring from the foot of the mountain to the peak, अगर हम जो है ये पहाड़ है उसके फुट से लेके और पीक तक अगर हम कंपेयर करें तो हवाई का एक माउंटेन है उसका नाम है माउना किया, माउना किया ये टॉलेस्ट है। स्पेलिंग देख लीजिए, M A U N A K E A, Mauna Kea ये टॉलेस्ट है। ये 10,210 मीटर्स से लेके 4,205 मीटर्स अबव है सी लेवल के, और 6,000 मीटर्स बिलो है वाटर के सरफेस के। अब तुम ऐसे समझो, आप समझ गए। अब चूंकि ये पानी में है, अंदर है, तो इस वजह से ये, अ, नहीं लिया जाता इस तरीके से। माउंट एवरेस्ट जो है आपको नेपाल और तिब्बत के, अ, बीच में देखने को मिलेगा। ये एक ऑटोनॉमस रीजन है चाइना का, वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तिब्बती ने इसका नाम रखा है चोमोलुंगमा। स्पेलिंग देख लीजिए, C H O M O L U N G M A, ठीक है, चोमोलुंगमा, जिसका मतलब होता है mother goddess of the world. और नेपाली ने इनका नाम दिया है सागर मथा, ठीक है, सागर मठ, मठ कह लो, सागर मठ, जिसका अलग-अलग मीनिंग्स होते हैं, अलग-अलग मीनिंग्स हैं इसके अंदर। अब देखो क्या वजह क्या है जिसकी वजह से माउंट एवरेस्ट जो है वो भाई साहब थोड़े बढ़ गए हैं। माउंट एवरेस्ट देखिए ये बना मालूम है क्यों था? ये बना था टेक्टोनिक कोलिशन की वजह से। आप जानते हैं प्लेट्स वगैरह हैं और ऐसे लड़ा लड़ा इंडिया पहले नीचे था ना, अब ऊपर नॉर्थ की तरफ बढ़ा बढ़ा, तो लड़ते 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 ये यहाँ पे जब ऐसे लड़ता है तो कुछ एलिवेशन होता रहता है ज़मीन से, तो इस वजह से ये बढ़ा था बढ़ा था बढ़ा था बढ़ा था, समझ रहे हो ना। बे-, और ये क्यों, अ, कौन सी टेक्टोनिक, अ, कोलिजन की वजह से हुआ था? इंडियन और यूरेशियन टेक्टोनिक प्लेट्स। अब ये इंडियन प्लेट थी और यूरेशियन प्लेट थी, इसमें जाके इंडियन प्लेट जब लड़ी तो इसकी वजह से tens of millions of years पहले की बात है ये, जब ये इसमें लड़ी तो धीमे धीमे यहाँ पे, यहीं पे देखते हैं ना एलिवेटेड है, तो इस जगह पे ये बना। और क्यों बना? यहाँ पे टेक्टोनिक कोलिजन की वजह से, जब टेक्टोनिक प्लेट्स आपस में लड़ी तो। अब ये कोलिजन आप जानते हैं आज तक चलता आ रहा है, ऊपर की तरफ तो सब बढ़ ही रहा है ना, चढ़ता आ रहा है चलता आ रहा है, इसलिए ये बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है, और इसलिए इसका एटीट्यूड जो है वो भी चेंज होता रहेगा। इंडिया धीमे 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 आज भी नॉर्थ की तरफ बढ़ रहा है। अगर हम कहें तो couple of inches per year ऐसा बढ़ रहा है। साइंटिस्ट ने माना है कि ऑनगोइंग इम्पैक्ट, ये यूरेशियन, अ, जो इम्पैक्ट है विद यूरेशिया, ये हो सकता है कि माउंटेन्स को अभी और ऊंचा बनाए। एस्टिमेटेड एवरेज जो है अपलिफ्ट का, ये मान रहे हैं कि 10 मिलीमीटर्स रहेगा हर एक साल नॉर्थ वेस्टर्न सेक्शंस में of the range around a millimetre a year at Everest. तो मतलब ये समझ लो कि मिलीमीटर, अ, जो है 1 मिलीमीटर बढ़ेगा ही बढ़ेगा एवरेस्ट हर साल। हालांकि इरोजन और अर्थ, अर्थक्वेक्स वगैरह जो आते हैं वो भी अगेंस्ट काम करते हैं। मतलब अब देखो अगर इरोजन हो गया तो भी थोड़ा नीचे हो जाता है, या अर्थक्वेक्स आ गए तो भी टूट गया तो नीचे आ गया, तो ये थोड़ा सा इसके अपवर्ड प्रोग्रेशन में, अ, रोड़ा अटकाते हैं, क्योंकि ये इसको वापस से नीचे करते हैं अर्थक्वेक्स और इरोजन।
अब जो अर्थक्वेक होते हैं इनसे या तो माउंटेन्स बढ़ जाते हैं और या तो नीचे हो जाते हैं, है ना। छोटे अमा-, कम, कम कम अमाउंट में होते हैं लेकिन हो जाते हैं, डिपेंड करता है कि किस तरह से और कहाँ जो है वो जो ज़मीन है वो किस तरह से खिसकी है, तो इस तरीके से होता है, है ना। ये होता है Mount Everest rose from a tectonic collision that continues to influence the height today. आज भी ये देख रहे हैं ना, इस जगह पे है तो ये ऊपर से जा रही है ना इंडिया, देखो इस तरह से यहाँ पे आया, ये भड़ से लड़ी इसमें, समझे। अब यहाँ पे देखिए कुछ चार्ट और बताते हैं, फॉर्मेशन ऑफ हिमालय, ये ऊपर वाला चार्ट दिखाता है, ठीक है। तो ये ओशनिक सेंटिमेंट्स है, ये इंडियन प्लेट है अपनी, ये तिथायस ओशन है और ये मतलब था, और ये आपका स्क्रैप्ड सेंटिमेंट्स था, ये यूरेशियन प्लेट्स थी, ये पहले हुआ करता था। अब ये धीमे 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 आके इसमें भड़ से लड़ी, है ना। ये देखिए सबडक्टिंग ओशन क्रस्ट, तो ऐसे हुआ। अब ये हुआ क्या, यहाँ पे देखिए, अब ये इंडियन प्लेट्स आके जब इससे लड़ी तो ये यहाँ से सब कुछ ऊपर आ गया और ये बना हिमालय, समझे। अब ये धीमे धीमे बढ़ता चला गया, तो ये इससे लड़ने की वजह से हुआ है, जो कि मैंने आपको ये देखिए पीछे भी बताया, आपको क्लियर हो गया होगा। इस जगह पे है ना, इस जगह पे है ना, तो ये यहाँ से होते होते गई ये नीचे से भर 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 भर, अब इससे जब लड़ी तो ये यहाँ का हिस्सा उठ गया। तो ये है कुछ बातें इसको लेके। और उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ और चीज़ें दी गई हैं कि 200 मिलियंस ईयर्स पहले की बात है, जो एक सुपर कॉन्टिनेंट था पेंजिया, ये टुकड़ों में होना शुरू हो गया था। जानते हैं बहुत बड़ा कॉन्टिनेंट, सुपर कॉन्टिनेंट था, उसका नाम क्या था, पेंजिया। और पेंजिया स्प्लिट होना शुरू हो गया था 200 मिलियन साल पहले। इंडियन प्लेट नॉर्थ की, नॉर्थ की तरफ बढ़ने लग गई toward the land mass we know as Asia. Indian plate ये नियरली 30 फीट या कह सकते हो उस, अ, मोर, अ, 30 फीट या उससे ज़्यादा ही जो है, अ, बढ़ती है हर एक सेंचुरी में, मतलब हर 100 सेंचुरी में ये ऊपर की तरफ बढ़ती है। उसके बाद तिथाइस ओशन जो इंडिया और यूरेशिया के बीच में पहले हुआ करता था, ये भी खत्म हो गया। ये वाला ओशन जो था ये खत्म हो गया, क्यों? क्योंकि इंडियन प्लेट पहुँच गई अब यूरेशियन प्लेट की तरफ, तो ये ओशन खत्म हो गया, ठीक है। प्लेट अब जो ये इंडियन प्लेट थी under the water made of dense oceanic crust, ये क्या हुआ कि ये सदर्न एज जो था ज़्यादा बियॉन्ड रॉक्स का, उसके देखिए अंदर चली गई और that make up the Eurasian continental plate. और यहाँ पे ये इस तरीके से देखिए, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये इस तरह से मामला हुआ, क्रिएटिंग अ सबडक्शन जोन, ठीक है। सबडक्शन जोन इसने क्रिएट करी। अब सबडक्शन क्या होता है, ये ऐसा जियोलॉजिकल प्रोसेस होता है इसमें जो ओशनिक लिथोस्फीयर है, है ना, ओशन का जो ये ऊपर वाला हिस्सा हो गया, ये रिसाइकिल होता है into the earth's mantle at a convergent boundaries. यहाँ पे क्या है समझो कि जो ओशनिक लिथोस्फीयर है टेक्टोनिक प्लेट का, ये कन्वर्ज हो जाता है लेस डेंस लिथोस्फीयर में, जो कि सेकंड प्लेट का है। यहाँ पे इस केस में ये है। तो हैवियर प्लेट जो होती है वो यहाँ पे, अ, जो heavier plate dives beneath the second plate and sinks into the mantle, भारी वाली नीचे चली जाएगी, ठीक है। ये होता है पूरा सबडक्शन का प्रोसेस। तो आप इस प्रोसेस के थ्रू ऐसे करके पूरा समझ सकते हैं, इस तरह से मामला हो गया।
अब जो ये मूवमेंट था इस ओशनिक स्लैब का इस मैंटल के अंदर, इससे क्या हुआ कि ये जो थिक लेयर सी फोर सेंटीमेंट की थी वो ऊपर की तरफ उठ के आ गई, और उठ के आने से क्या हो गया कि मतलब ये यूरेशियन प्लेट के एकदम कोने पे आ गई ना यहाँ पे, एंड ये जो सैंडी लेयर फॉर्म हो गई रॉक्स की, इकट्ठा होती गई, इकट्ठा होती गई माउंटेन की पीक्स के ऊपर। और जैसे जैसे कॉन्टिनेंट्स और आपस आते रहे, कंप्रेस होते रहे, इंडियन प्लेट जो जैसे जैसे यूरेशियन प्लेट की तरफ और बढ़ती रही तो सरफेस में और ज़्यादा इकट्ठा होता रहा, क्रस्ट और ज़्यादा थिक होता रहा, जो क्रस्ट है ऊपर वाली लेयर है, और इससे हिमालयन रेंज बनी कंप्राइज ऑफ माउंट एवरेस्ट, इसके अंदर माउंट एवरेस्ट भी आ गया। ठीक है, तो ये कुछ पूरी कहानी थी इसकी। बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ कि कौन-कौन सी प्लेसेस आखिरकार न्यूज़ में रही। तो ये तो प्लेसेस इन न्यूज़ हैं। ये देखिए यहाँ पे ये जगह है सी ऑफ गैली, इसराइल में है, देख लीजिए यहाँ पे पड़ती है। उसके बाद ये देख लीजिए के टू है, हम्म, उसके साथ ये है डायमर भाषा डैम, उसके साथ पॉइंट डी एसनी मॉरिशस के अंदर पड़ेगा आपको। ये देखिए यहाँ पे grand Ethiopian Renaissance dam Ethiopia के अंदर है। यहाँ पे देख लीजिए ये है एमरी आइस शेल्फ अंटार्कटिका के अंदर, ये भी न्यूज़ में रहा। ये इंडिया के पास देखिए क्या है, कस्तर आइलैंड अंडमान एंड निकोबार में। माउंट सीनाबर्ग वोल्केनो इंडोनेशिया के अंदर रहा। मेरियाना ट्रेंच ये तो रहता ही है न्यूज़ में। उसके साथ ये देखिए कोरल ट्रायंगल न्यूज़ में रहा। उसके बाद यहाँ देखिए यहाँ पे पैंटनल ब्राज़ील का जो है वो न्यूज़ में रहा और डेथ वैली यूएसए की काफ़ी न्यूज़ में रही। तो ये प्लीज़ याद रखिएगा अच्छे से, क्योंकि ये अक्सर UPSC बहुत कुछ इससे रिलेटेड ही पूछ लेती है। अब आगे जानते हैं कुछ बातें एमरी आइस शेल्फ के बारे में। अगर आपको स्क्रीन पर नहीं दिख रहा है तो आ, मैं आपको बता रही हूँ, बाकी आप डाउनलोड कर सकते हैं मैगजीन को मेरे TELEGRAM CHANNEL से या तो फिर VISION IAS के ऑफिशियल साइट से। ज़्यादा बड़ा करने के चक्कर में ऊपर का हो सकता है ना दिख रहा हो। खैर, एमरी आइस शेल्फ की बात करेंगे तो national centre for polar and ocean research NCPOR के हिसाब से यहाँ पे 24% इंक्रीज मतलब बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है AIS की बाउंड्रीज में अंटार्कटिका में 2021 तक। AIS क्या है अब ये समझो, एमरी आइस शेल्फ क्या है, ये one of the largest glacier drainage basin है पूरे वर्ल्ड का, जो ईस्ट कोस्ट अंटार्कटिका के है वहाँ पे लोकेटेड है। इसके डायनेमिक्स और इसका मास बैलेंस काफ़ी मदद करता है कि हमें ग्लोबल क्लाइमेट चेंज का सिनेरियो को समझने में। साथ में देखिए कि जो national centre for polar and ocean research है ना, ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर आता है। ये गोवा के अंदर लोकेटेड है और इंडिया का premier research and development institution है जो कि रिसर्च एक्टिविटीज़ कराता है पोलर और सदर्न ओशन रियाम्स में। नेक्स्ट आता है डायमर भाषा डैम। अब ये क्या है, देखिए चाइना और पाकिस्तान ने एक अकॉर्ड को साइन करा कि ये कंस्ट्रक्ट करेंगे इस डैम को गिलगित पाकिस्तान, सॉरी गिलगित बल्तिस्तान रीजन में।
अब बात आता है कि ये बनाया जाएगा कहाँ? बनाया जाएगा रिवर इंडस के ऊपर। इसकी कैपेसिटी करीब 4500 मेगावाट की होगी। इंडिया ने इस बात पे अपना ऑब्जेक्शन दिखाया, रोक लगाई इसके कंस्ट्रक्शन पे, क्योंकि भैया अगर ये बनेगा तो ये इंडियन मतलब the dam rapidly as it falls into the Indian territory. क्यों भैया? क्योंकि ये इंडियन टेरिटरी में आ रहा है, है ना। जो नॉर्थ गिलगिट बाल्टिस्तान का रीजन है वो यहाँ पे क्यों बना रहे हो भैया? साथ में ये वाटर शॉर्टेज भी लद्दाख में कर देगा अगर ये बन गया एक बार तो, तो हमने इसलिए इसमें अपनी ऑब्जेक्शन दिखाया है। फिर आता है बात पंतानाल ब्राज़ील के अंदर। ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा वेटलैंड है और यहाँ पे अगर हम देखें तो अलग-अलग तरीके से बात करें तो डेढ़ लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है ब्राज़ील में। साथ में ये बोलिविया और पैराग्वे तक भी गया हुआ है। अब हुआ क्या है कि इसमें आग लग गई थी क्योंकि इसकी जो वेजिटेशन है ज़्यादातर वो मार्शी फ्लड वाटर के अंदर ही है, तो ड्यूरिंग द वेट सीजन है ना, अब जब सूखा पड़ जाता है तो ये पॉन्ड्स और लगून सूख जाते हैं, इसका पानी उड़ जाता है, तो यहाँ पे लग जाती है आग, यहाँ पे अंडरग्राउंड डिपॉजिट हो जाते हैं, इसमें आग लग जाती है। फिर माउंट सीनाबंग वॉल्केनो की बात करते हैं तो माउंट सीनाबंग जो वॉल्केनो है वो इंडोनेशिया के अंदर है। ये अगस्त 2020 में इरप्ट हुआ और इससे बहुत सारी ऐश निकली, एटलीस्ट 5000 मीटर्स ऊपर तक गई है ये हवा में, स्काई में। माउंट सीनाबंग एक एक्टिव स्ट्रेटो वॉल्केनो है जो इंडोनेशिया के सुमात्रा आइलैंड में पाया जाता है। ये इरप्ट हुआ था 2010 में, करीब 400 ईयर लॉन्ग ब्रेक के बाद, 400 सालों के बाद ये 2010 में हुआ था और तब से 2000 अगर हम देखें तो 2013 के बाद से एक्टिव है ये। ये प्रोन है सीस्मिक अपहील का due to its location on the Pacific ring of fire. ये पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में पड़ता है या सर्कुलर पैसिफिक बेल्ट आप कह सकते हो, वहाँ पड़ता है। ये एरिया है अलोंग द पैसिफिक ओशन, जिसे यहाँ पे जो, जो ये आपका पैसिफिक रिंग ऑफ फायर है ना, ये ऐसा एरिया है पैसिफिक ओशन के आसपास का एरिया है जहाँ पे एक्टिव वॉल्केनोस हैं, फटाफट अर्थक्वेक आया करते हैं, इसकी वजह से वॉल्केनोस भी काफ़ी एक्टिव हैं। अब स्ट्रेटो वॉल्केनो क्या होते हैं? स्ट्रेटो वॉल्केनो एक टॉल कॉनिकल, कॉनिकल जो है, शेप के होते हैं। इसमें आपको एक लेयर दिखेगी हार्ड एंड लावा की और वॉल्केनो ऐश की भी। ये वॉल्केनोस को कैरेक्टराइज करा गया है बाय स्टीप प्रोफाइल, है ना, और, अ, पीरियोडिक एक्सप्लोसिव इरप्शन, मतलब यहाँ पे हुआ करता है, इरप्शन हुआ करता है यहाँ पे, है ना, निकला करता है लावा वगैरह। लावा जो फ्लो होता है इनसे, इनके थ्रू होके जाता है, काफ़ी विस्कस होता है, है ना, और ठंडा हो जाता है, हार्ड हो जाता है और बहुत दूर तक नहीं जा पाता है ना, हल्का सा जैसे जेली फॉर्म में कह लो, इस तरह से होता है और ठंडा हो जाएगा और हार्ड हो जाएगा, ये बहुत दूर तक नहीं जाता है। उसके बाद आती है कोरल ट्रायंगल की। तो ये मरीन एरिया है जो कि आपको वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में देखने को मिलेगा और ये कहा जाता है वर्ल्ड का एपी सेंटर है मरीन डाइवर्सिटी में। इसके अंदर Indonesia, Malaysia, Philippines, Papua New Guinea, Timor Leste और सोलोमन आइलैंड्स का जो है वो पानी वगैरह सब इंक्लूड है। और इसके अंदर नियरली 600 डिफरेंट स्पीशीज़ हैं रीफ बिल्डिंग कोरल्स के। और ये one of three mega ecological complex, मतलब अर्थ के अंदर जो तीन मेगा इकोलॉजिकल कॉम्प्लेक्स है उनमें से एक है, है ना, टुगेदर विद कॉन्गो बेसिन दूसरे हैं और तीसरा है अमेज़न फॉरेस्ट। तो अमेज़न रेन फॉरेस्ट और कॉन्गो बेसिन के साथ ये तीसरा ऐसा एरिया है जो वर्ल्ड के, अ, मेगा, अ, इकोलॉजिकल कॉम्प्लेक्स में आता है। नाम क्या है? कोरल ट्रायंगल। अब उसके बाद यहाँ पे ग्रैंड इथोपियन रेनेसा डैम, जिसे हम लोग गर्ड बोलेंगे, ये क्या है? ये देखिए इजिप्ट और इथोपिया ने यहाँ पे इनके देखिए डिस्प्यूट चल रहे हैं इस डैम को लेके। और जो गर्ड है मतलब ग्रैंड इथोपियन रेनेसा डैम, इसे पहले मिलेनियम डैम के नाम से जाना जाता था। ये एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है और near, nearing completion on Blue Nile river in Ethiopia. जब एक बार ये कंप्लीट हो गया तो ये सबसे बड़ा डैम हो जाएगा पूरे अफ्रीका का, मतलब ये बनने ही वाला है, ब्लू नाइल रिवर पे बनेगा इथियोपिया की। उसके साथ White Nile river, Blue Nile river, ये आप जानते हैं बहुत बड़ी दो मेजर ट्रिब्यूटरीज हैं इस नाइल रिवर की। ब्लू नाइल सप्लाई करती है करीब 80% ऑफ वाटर नाइल को ड्यूरिंग द रेनी सीजन। तो ये बात आप याद रखिएगा, खैर पता ही होगा बहुत सारे लोगों को। अब नेक्स्ट देखिए कच्चल आइलैंड के बारे में कुछ बात आपको बताऊंगी। देखिए हुआ क्या कि रिसेंटली इंडियन कोस्ट गार्ड ने एक बहुत बड़ी आपदा होने से बचा ली कच्चल आइलैंड में। कैसे? क्योंकि वहाँ पे क्या था कि एक, एक फ्यूल टैंकर जो है वो बहता हुआ जा रहा था, कुछ उसमें तकनीकी खराबी होने की वजह से तो वो बहता हुआ जा रहा था, उसको ये पकड़ के खींच के ले आए, टो करके ले आए सेफ वाटर्स में। तो आप कहेंगे मैम ये कच्चल क्या है? देखिए कच्चल एक one of the Nicobar island है, बे ऑफ बंगाल के अंदर इंडिया में पड़ता है। पहले इसको दी हन्यू के नाम से जानते थे। इसके अंदर निकोबारी ट्राइब्स रहती हैं, साथ में माइग्रेटेड तमिलियंस रहते हैं। और जो लैंग्वेज यहाँ बोली जाती है इसमें निकोबारीज आती है, तमिल आती है, हिंदी आती है, तेलुगु आती है। ठीक है, कई सारी बर्ड्स भी आपको इस रीजन में देखने को मिलेंगे, जैसे इंडियन वाइट आई हो गए, रेड विस्कर्ड बुलबुल हो गई वगैरह वगैरह। नेक्स्ट बात करेंगे डेथ वैली यूएसए के बारे में। तो डेथ वैली ये कैलिफोर्निया के मोजाव डेजर्ट में पड़ती है और यहाँ पे देखने को मिला कि सबसे ज़्यादा हॉटेस्ट एयर टेम्परेचर मिला 44.4 डिग्री सेल्सियस का। ये माना जाता है कि ये सबसे ज़्यादा गर्म डे टाइम टेम्परेचर है आज तक का जो भी रिकॉर्ड हुआ है, after previous record were shown to have errors. अब 282 फीट बिलो है सी लेवल के और डेथ वैली हमारे नॉर्थ अमेरिका का लोवेस्ट पॉइंट बन जाती है।
फिर बात आती है मैरियाना ट्रेंच के बारे में। तो हुआ क्या कि रिसेंटली चाइना के वेसल फेंडाउस ने देखिए कि भाई आठ सॉरी टेन थाउजेंड मीटर्स से भी ज़्यादा अंदर ये पहुँचे मैरियाना ट्रेंच में। इसमें तीन रिसर्चर्स थे इनकी बोर्ड में। Recently China vessel Fendouzhe descended more than ten thousand metres into Mariana Trench with three researchers on board. तो मैरियाना ट्रेंच क्या है? देखिए डीपेस्ट पार्ट है ओशन का, इसमें eleven thousand zero thirty four metres deep है और ये डीपेस्ट ओशन की मतलब डीपेस्ट लोकेशन भी है हमारे अर्थ की। ये आपको western Pacific east of the Philippines में देखने को मिलेगा और इसके अंदर चैलेंजर डीप ये आता है मैरियाना ट्रेंच में, डीपेस्ट नोन स्पॉट है पूरे वर्ल्ड के ओशंस का below the surface of Pacific Ocean. फिर के टू की बात करते हैं। तो खबर में यूं है क्योंकि क्लाइंबर्स कुछ नेपाल के जो है वो ऐसे पहले माउंटेनियर्स बन गए जिन्होंने सक्सेसफुली विंटर्स के टाइम पे के टू की पीक पे चढ़ गए। ठीक है, अब हुआ क्या कि के टू एक लौता ऐसा माउंटेन है जो कि 8000 मीटर से ऊपर का है और अभी तक यहाँ पे कोई भी जो है इसको विंटर के टाइम पे इसकी पीक पे नहीं चढ़ पाया था। यह आपको काराकोरम रेंज में मिलेगा जो कि नॉर्थ ईस्ट में है हिमालयाज की। इसके आसपास जो वर्ल्ड के सत्रह सबसे बड़े बड़े माउंटेन्स है ना बच्चों, उसमें से पांच इसके आसपास ही हैं। और के टू वर्ल्ड का सेकेंड टॉलेस्ट पीक आता है माउंट एवरेस्ट के बाद, जो कि आपको पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है सी ऑफ गैलीली। तो बात क्या है सी ऑफ गैलीली, जिसे हम लोग लेक तिबेरियस या फिर किनरेत भी बोलते हैं, वर्ल्ड ये one of the low lying bodies है वाटर की पूरे वर्ल्ड में। ये आपको नॉर्दर्न इसराइल में देखने को मिलेगी, इसराइल ऑक्यूपाइड गोलन हाइट्स और गैलीली रीजन के बीच में। ये एक फ्रेश वाटर बॉडी है जिसे अंडरग्राउंड स्प्रिंग्स से पानी मिलता है, बट ज़्यादातर मेजर सोर्स को पानी का जॉर्डन रिवर से मिलता है। जो ये जो जॉर्डन रिवर है ना, ये बह के जाती है सी ऑफ गैलीली से जब ये डेड सी में जाने से पहले। पानी को इस सी से निकालते नहीं है क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बैरोमीटर के तौर पे देखते हैं कि अगर हमें देखनी है इसराइल की वाटर सिचुएशन तो हम इसी से देखेंगे। फिर बात आती है पॉइंट डी एसने रीजन की। तो हुआ क्या कि मॉरिशस ने लगा दी इन्वायरमेंटल इमरजेंसी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हुआ क्या कि जो grounded ship off its coast, यहाँ पे हुआ क्या कि जो एक शिप थी इसने लीक कर दिया टन्स ऑफ क्रूड ऑयल को पॉइंट डी एसने रीजन में, इसलिए वहां पे मॉरिशस ने लगा दी इन्वायरमेंटल इमरजेंसी। अभी जो पॉइंट डी एसने है ये रामसार साइट है और सबसे बड़ा बचा हुआ जो वेटलैंड है ना मॉरिशस के अंदर, लार्जेस्ट वेटलैंड ये है। और आइल ऑक्स जो आइल ऑक्स एग्रेट्स नेचर रिजर्व है, ब्लू बे मरीन एरिया है, उसके साथ माहेबॉर्ग फिशिंग रिजर्व है, ये सारे के सारे इसी के आसपास ही पड़ते हैं। सॉरी अगर मैंने इसका कुछ भी प्रोनाउंसिएशन गलत किया हो तो, तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये रीजन हो जाता है। और इसी के साथ हमारा कंप्लीट होता है ये पार्ट और ये environment भी। तो till then please stay tuned. If you like the video, please like the video, share it with your friends, subscribe your channel Sirf IAS, and if you want to follow me on any of the social media platform, link is in the description. You can also join our membership and enjoy the various perks, and also can watch these videos on Facebook. Thank you so much for discussion. Have a wonderful day ahead. Take care.